तो ये है एक ऐसा 5G फोन जो की आपको काफी कम कीमत पे Amazon के उपर मिल जाता है नाम है Redmi 12 5G साइध ये इंडिया में पहला ऐसा फोन है जो Snapdragon 4 Gen 2 के साथ लॉंच हुआ है वैसे तो ये फोन जिस price point पे आता है उस हिसाब से दिखने में काफी खुबसूरत और premium दिखता है लेकिन हर फोन में अच्छी बातों के साथ साथ कुछ कमिया भी होती है तो इस फोन में भी एक दो major कमिया है तो इस फोन में जो भी अच्छी बाते हैं और जो भी बुरी बाते हैं वो सारा कुछ मैं आपसे सेयर करूँगा डिटेल में इसी वीडियो के अंदर तो वीडियो पूरा देखना और चैनल पे नए आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही टेकनिकल और हेलफुल वीडियो लेके आता रहता हूं तो सबसे पहले देख लेते हैं box content की इसके अंदर आपको क्या-क्या चीजे देखने को मिलती है तो box के अंदर आपको मिल जाता है सबसे पहले एक फोन जाहिर सी बात है फोन का box है तो फोन तो मिलेगा ही इसके साथ आपको मिल जाता है 22.5 वाट का एक charger इसके अलावा type A to type C data cable एक SIM ejector tool और एक silicon case जो की transparent है और matte finish के साथ आता है एक बात तो है entry level phone के हिसाफ से case की quality काफी अच्छी दी गई है case के साथ भी phone दिखने में काफी premium लगता है अब बात करते हैं phone के specs की वैसे तो phone plastic build है यानि कि इसके जो frame है वो plastic के है लेकिन इसका जो back side है वो glass है और glass भी ऐसा जिसपे fingerprint नहीं आएगे क्योंकि इसके उपर matte finish दी गई है और इसके उपर gorilla glass की protection भी है कौन सी protection है ये तो कहीं mention नहीं है लेकिन protection है बात करें इसके front side की त तो main camera आपको मिल जाता है 50 megapixel का 2 megapixel का एक macro sensor मिल जाता है और जो front camera है वो 8 megapixel का है front और back दोनों ही camera से maximum आप 1080p 30fps तक की video record कर सकते हैं बात करें इस phone के processor की तो जैसा मैंने आपको starting में ही बताया कि ये phone आता है snapdragon 4 gen 2 के साथ ये processor 4 nanometer पे है और इसके अंदर आपको 75G के band मिल जा storage है और इसके अंदर SIM slot दिया गया है वो hybrid है यानि कि दो SIM card एक साथ लगा सकते हैं या फिर एक SIM और एक memory card लगा सकते हैं इसके अंदर 3.5 mm jack भी आपको मिल जाता है single speaker है charging और data transfer के लिए type C port है 50 image case में आपको battery मिल जाती है और ये phone 18 watt की charging को support करता है अला कि box के अंदर 22.5 watt का charger software की बात करें तो ये phone MIUI 14 और Android 13 के साथ आता है ये तो हो गई इस phone के specs अब बात कर लेते हैं इस phone के price के बारे में वैसे तो ये phone imagine के ऊपर आपको 12,000 रुपए का मिलता है लेकिन card offer लगा के कभी-कभी discount में इसको 11,000 में भी ले सकते हैं इसका base variant जो की आता है 4GB RAM 128GB storage के साथ अब बात करते हैं कि इस phone के अंदर अच्छी बाते क्या है price point के हिसाब से और बुरी बाते क्या है फिर बात करेंगे final conclusion की कि कि किसे ये phone लेना चाहिए और किसे ये phone skip करना चाहिए तो अच्छी चीजों में सबसे number one पे है इसका build और design ये phone glass bag के साथ आता है दिखने में काफ 30hz की display है और body display है जिसे कि जो लोग mobile पे movie वगएर देखते हैं उनके लिए beneficial रहने वाला है जाहिर सी बात है IPS है तो एम बोड़ी जैसे color तो नहीं मिलेंगे लेकिन आप जो price पे कर रहे हैं उसके हिसाब से display अच्छी है क्योंकि आप 11-12,000 का अगर phone खरीदने जाएंगे त इसकी loudness अच्छी है, sound quality अच्छी है और अगली जो अच्छी बात है इस phone में वो है इस phone का processor जो कि है snapdragon 4 Gen 2, price point के हिसाब से यहाँ पे काफी अच्छी performance आपको मिल जाती है, साड़े चार लाग के आसपास इसका antutu benchmark आता है, casual gaming वगएर भी इस पे आप आराम से कर सकते हैं, और यह processor काफी stable है, throttle test वगरे में भी काफी consistent perform करता है, अगली जो अच्छी चीज है कि इस processor के अंदर आपको 5G connectivity काफी अच्छी मिलती है, और speed भी अच्छी आती है, और अगली चीज है battery life, क्योंकि इसके अंदर snapdragon का 4 nanometer वाला processor लगा है, तो यहाँ पे battery life भी आपको काफी अच्छी मिल जाती है, अब यह जो चीजे मैंने बताई, वो price के हिसाब से बहुत ही अच्छी है, लेकिन इस phone में एकाद major कमिया भी है, सबसे पहली कमी इस phone का camera, वैसे तो 50MP का sensor इसके अंदर दिया गया है, लेकिन इसकी low light performance काफी खराब है, वैसे तो daylight में फोटो ठीक ठा का आजाती है, entry level phone के हिसाब से, लेकिन low light में इसकी performance बहुत ही बेकार है, कोई भी ultra wide sensor यहाँ पे नहीं मिलता है, लेकिन main camera से भी उतनी अच्छी photos नहीं आती है, और इसमें आप maximum 1080p 30fps तक की वीडियो record कर सकते हैं, दूसरा यह कि इसकी charging थोड़ी सी slow है, भले ही box में आपको एके करके uninstall करना पड़ेगा, इसके साथ एक चोटा सा bug और मिला कि dual apps वैसे तो setting में दिखा रहा है, लेकिन जब आप उस पे click करेंगे तो यह कहीं और redirect कर दे रहा है, तो अभी के लिए dual apps काम नहीं कर रहा है, I hope कि software update में यह चीज fix हो जाएगी, तो अब आते है conclusion पे कि कि क data buy buy कर दीजिए, अगर आपको camera से बहुत ज्यादा मतलब नहीं है, अगर आपको एक सस्ता सा 5G phone चाहिए, जिसके अंदर internet अच्छा चले, content watching आप कर पाए, casual gaming कर पाए, normal सारी चीज़े कर पाए, तो यह phone आप आराम से 11-12,000 के price point पे ले सकते हैं, camera वाली problem को छोड़के बाक हूँ आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए, जय हिंद बन्ने मात्रब